नमस्कार, एक बार फिर से मैं आप सभी के सामने उपस्थित हूँ sanskriti PCS के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मेरा नाम है प्राची मिश्रा। जैसे कि आप सभी जानते हैं, हम Uttar Pradesh से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण टॉपिक्स थे उनको डिस्कस कर रहे थे। इससे पहले वाले वीडियो में हमने अयोध्या के प्रमुख तीर्थ स्थल कवर किए थे। आज हम Uttar Pradesh के पूरे जो प्रमुख तीर्थ स्थल हैं उनको कवर करने वाले हैं। ठीक है, वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। चलिए आइए देख लेते हैं कि कौन-कौन से महत्वपूर्ण तीर्थ स्थल हैं जो आपके Uttar Pradesh में स्थित हैं, और ये हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी और Uttar Pradesh को जानने के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। साथ ही साथ आप सभी से मेरा ये निवेदन है कि यदि आप में से कोई भी इन जगहों पर रहता हो तो मुझे कमेंट करके अवश्य बताएं। चलिए Uttar Pradesh के प्रसिद्ध तीर्थ स्थल देख लेते हैं। सबसे पहले है राम जन्मभूमि अयोध्या का नाम सबसे ऊपर आ जाता है इस टाइम, क्योंकि आप सभी जानते हो बहुत लंबे समय की लड़ाई के बाद यहाँ पर मंदिर का निर्माण हुआ है। मंदिर को नागर शैली में बनाया गया है। इसकी शैली हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। चलिए देख लेते हैं। ये मंदिर जो है भगवान राम की जन्मस्थली यानी कि अयोध्या पर बना हुआ है। भगवान राम विष्णु के सातवें अवतार थे ऐसा कहा जाता है, और प्राचीन भारतीय साहित्य के मुताबिक भगवान राम ने अपने जीवन का जो ज्यादातर समय है वो अयोध्या में ही बिताया था। बांके बिहारी मंदिर वृंदावन की बात कर लेते हैं। यहाँ पर आए दिन हमें कुछ एक्सीडेंट्स देखने को मिलते हैं क्योंकि यहाँ पर भीड़ इतनी ज्यादा होती है, भगदड़ कई बार देखने को मिलती है। व्यवस्था की यदि बात की जाए तो यहाँ पर व्यवस्था उतनी अच्छी नहीं है, लेकिन ये मंदिर बहुत ज्यादा फेमस है। यहाँ पर आप देख ही रहे हो कि भीड़ किस टाइप से होती है। लोग मतलब अगर कुछ भी ऐसा यहाँ पर हो जाए तो लोग वहां से बाहर निकल नहीं पाएंगे। आगे बात करते हैं, भगवान कृष्ण को समर्पित ये मंदिर हो जाता है आपका, मथुरा जिले में बसा हुआ है। हर वर्ष यहाँ पर देखोगे दुनिया भर के बड़े-बड़े श्रद्धालु यहाँ पर आते हैं दर्शन करने के लिए। ऐसा माना जाता है कि इस मंदिर की स्थापना निम्बार्क संप्रदाय के प्रसिद्ध हिंदू संत हरिदास के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट आ जाते हैं काशी विश्वनाथ मंदिर वाराणसी का, बहुत ही प्रसिद्ध मंदिर है। मैं एक बार ज़रूर गई हूँ यहाँ पर, लेकिन मैं मंदिर तक नहीं पहुँच पाई। मैंने सिर्फ घाट देखे और गंगा आरती देखी एंड then मैं वापस आ गई। मतलब मैं बहुत अच्छे से बनारस घूम नहीं पाई, लेकिन मुझे बनारस ज़रूर जाना है। वाराणसी का काशी विश्वनाथ मंदिर भगवान शिव के सबसे लोकप्रिय मंदिरों में से एक हो जाता है। मंदिर में मौजूदा शिवलिंग पुराणों के मुताबिक बारह ज्योतिर्लिंगों में से ये एक है और ये मंदिर सबसे लंबे समय से धार्मिक विवादों का केंद्र भी रहा है। फिर भी यूपी का सबसे अधिक देखा जाने वाला ये प्रसिद्ध मंदिर हो जाता है। आगे बात करेंगे इस्कॉन मंदिर वृंदावन। आजकल मैं इस्कॉन मंदिर के थोड़ा सा खिलाफ हूँ। रीजन इज that कि इस्कॉन मंदिर जो वो है आजकल एक जिसको मैं एक वर्ड यूज करना चाहती हूँ, I know this word is not good, but ISKCON मंदिर आजकल सिर्फ धर्म का धंधा कर रहे हैं। धर्म का धंधा इन द सेंस कि मैं एक बार इस्कॉन टेम्पल गई एंड I सी कि वहाँ पर लोगों को आरती के टाइम आगे बुलाते हैं एंड then उससे ज़बरदस्ती पैसे लेते हैं कि आपको भगवान का आशीर्वाद तभी मिलेगा जब आप पैसे दोगे, और इस तरीके की चीज़ें वहाँ पर जो ऋषि, मतलब ऋषि नहीं कहना चाहिए उन्हें क्योंकि वो ऋषि बिल्कुल भी नहीं है, जो पुजारी होते हैं वो बैठे होते हैं, वो ऐसी बातें कहते हैं कि आप जो है मतलब I was like standing in a queue and they call me कि आप आगे आओ, मैं आगे गई। उन्होंने मेरे सर पे जो छत्र रखा था वो रखा और उसके बाद उन्होंने बोला कि कुछ दक्षिणा दीजिए। दक्षिणा अगर जितना मुझे पता है, हिंदू धर्म से मैं भी बिलोंग करती हूँ, मैं भी एक पंडित हूँ, तो दक्षिणा वो होती है जो इंसान अपनी इच्छा के अनुसार देना चाहे, ठीक है। तो इच्छा के अनुसार मेरा मन होगा मैं दस दूंगी, पचास दूंगी, सौ दूंगी, लेकिन वहाँ पर उनका कहना था कि आप पाँच सौ से कम मत चढ़ाइएगा। तो मैंने कहा मेरे पास तो है ही नहीं। तो उन्होंने बोला कोई बात नहीं, आप फ़ोन पे कर दो, क्योंकि उन्होंने क्यू आर कोड अपने पास में रख रखा था। जो भी लोग ये कह रहे थे कि उनके पास कैश नहीं है, वो कहते थे आप फ़ोन पे कर दो, कि जब तक आप नहीं करोगे तो आपको भगवान का आशीर्वाद कैसे मिलेगा, दक्षिणा तो कुछ देनी चाहिए। मुझे पता है कि आ, यदि आप गुरु से कुछ दीक्षा ले रहे हो, गुरु से आप कुछ सीख रहे हो, तो उसको दक्षिणा देना आवश्यक होता है, ऐसा कहा गया है, ठीक है। आ, तो वो श्रद्धा के अनुसार होता है, लेकिन वो क्या करते हैं, लोगों को आगे बुलाते हैं और उनसे कहते हैं कि फ़ोन पे करो, पाँच सौ रुपये दो, पाँच सौ से कम वो लेते ही नहीं है। मैंने तो बोला मना कर दिया भाई कि मेरे पास नहीं है, बट उन्होंने एक और फैमिली थी, उसके पाँच लोग थे, उनको आगे बुलाया और उनसे पाँच सौ रुपये उन्होंने फ़ोन पे करवाया, विच इज़ ज़बरदस्ती, ठीक है। तो इस तरीके का चीज़ें आजकल इस्कॉन टेम्पल में चल रही हैं। तो वो था एक डे, उसके बाद से मैं अभी तक इस्कॉन टेम्पल नहीं गई हूँ। मुझे भगवान कृष्ण बहुत पसंद है, बट मुझे इस तरीके की चीज़ें वहाँ पर जो हो रही हैं वो नहीं पसंद है। वृंदावन का प्रसिद्ध इस्कॉन मंदिर भगवान कृष्ण की पूजा के लिए समर्पित है और बात करें इसके निर्माण की तो ये सफेद संगमरमर से बना है और 1975 में बनाया गया था। इसे कृष्ण बलराम मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। मंदिर में आने वाले भक्त न केवल मंदिर की बनावट बल्कि वहां पर जो भजन होते हैं उससे भी मंत्रमुग्ध होते हैं। आगे बात कर लेते हैं कृष्ण जन्मभूमि मंदिर, ठीक है। भगवान कृष्ण की जन्मस्थली यानी मथुरा भगवान कृष्ण के भक्तों के लिए अत्यधिक आध्यात्मिक महत्व रखती है। श्री कृष्ण जन्मभूमि मंदिर ठीक उसी जगह बना है जहां माना जाता है कि भगवान कृष्ण का जन्म हुआ था। चंद्रिका देवी मंदिर लखनऊ में हो जाता है और यहाँ पर बड़े बेटे चंद्रकेतु ने इसको बनवाया था, ठीक है। तो इसको किसके द्वारा बनाया गया था? लक्ष्मण के बड़े बेटे चंद्रकेतु द्वारा। इस मंदिर में रोज कई श्रद्धालु पूजा अर्चना के लिए आते हैं। नवरात्रि में ये मंदिर जो है वो बहुत ज्यादा सजा होता है क्योंकि ये बहुत बड़ा त्योहार हो जाता है नवरात्रि इस मंदिर के लिए। नेक्स्ट है माँ विंध्यवासिनी मंदिर जो आपके विंध्याचल में है। माना जाता है कि आपके इक्यावन जो पीठ है, शक्तिपीठ है, उनमें से ये एक हो जाता है, ठीक है। माँ विंध्यवासिनी को यहाँ राक्षस महिषासुर का वध करने वाली महिषासुर मर्दिनी के रूप में जाना जाता है। ये मंदिर आपका मिर्जापुर में स्थित हो जाता है। आगे आ जाते हैं औघड़नाथ मंदिर आपका कहाँ पर है? यूपी के मेरठ में बना है और यहाँ पर पूरे भारत से लोग आते हैं। ये मंदिर गर्भगृह से स्वयं निकला हुआ एक शिवलिंग स्थापित है। कहा जाता है कि यहाँ पे जो शिवलिंग है वो अपने आप से निकला था। पूरे उत्तर भारत से लोग अपनी शारीरिक और मानसिक समस्याओं को दूर करने के लिए यहाँ पर आते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं प्रेम मंदिर, अगेन वृंदावन का है। यहाँ पर विदेशी लोग भी आते हैं और इसकी खासियत ये है कि यहाँ पर आप देखोगे तो एकदम सफेद ही दिखाई देगा और शाम के समय ये पूरी तरीके से लाइटिंग से सुसज्जित हो जाता है। सारनाथ मंदिर जो कि आपका वाराणसी में है और सबसे प्रसिद्ध बौद्ध तीर्थ स्थल इसको मानते हैं। बौद्ध की दृष्टि से जितने भी बौद्ध अनुयायी हैं उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंस रखता है ये। धर्मचक्र परिवर्तन के रूप में अपना पहला पवित्र उपदेश यहाँ पर माना जाता है। भगवान ने धर्मचक्र परिवर्तन के रूप में अपना पहला उपदेश यहीं पर दिया था।
काल भैरव मंदिर जो कि आपका कहाँ पर है, वाराणसी में स्थित है। यह मंदिर वाराणसी के सबसे पुराने हैं, जो पुराने भगवान शिव के उग्र रूप में जाना जाता है। संकट मोचन मंदिर है आपका, ये हनुमान मंदिर के रूप में जानते हैं इसको, और माना जाता है कि ये भगवान शिव के प्रतीक हैं। उन्होंने अपना जीवन भगवान राम की सेवा में बिताया। भगवान हनुमान अपनी अटूट शक्ति, साहस, इन्हीं सब चीजों के लिए बहुत ज्यादा फेमस है और बोलते हैं आपके सारे संकट को हर लेते हैं। तुलसी मानस मंदिर जो कि आपका वाराणसी में स्थित है, 1964 में कलकत्ता के एक व्यापारी द्वारा बनवाया गया था। मंदिर का उद्घाटन भारत के तत्कालीन राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन द्वारा किया गया था। इस मंदिर के बारे में कहा जाता है कि इसी स्थान पर तुलसी तुलसीदास जी ने रामचरितमानस की रचना की थी और इसीलिए इसका नाम तुलसी मानस मंदिर पड़ गया। ठीक है, यहाँ पर भगवान श्री राम, माता सीता, लक्ष्मणी और हनुमान जी की यहाँ पर प्रतिमाएं आपको देखने को मिलेंगी। त्रिदेव मंदिर जो आपका बनारस में स्थित है। आगे आ जाते हैं भीतर गांव मंदिर जो कि आपका कानपुर में स्थित है और ये उत्तर भारत के सबसे पुराने जीवित ईंट मंदिरों में से एक हो जाता है। ये मंदिर ईंटों से बना है और इसकी छत शिखरमयी है। इसका निर्माण करवाया था गुप्त साम्राज्य ने पांचवी सदी में। ठीक है, इसे सबसे प्राचीन हिंदू पवित्र स्थान के रूप में भी जाना जाता है। इसने उत्तर उत्तर भारत में मंदिर की वास्तुकला की वृहद नागर शैली का मार्गदर्शन किया है, तो ये वृहद नागर शैली में बड़ा है। ऋतंजय महादेव मंदिर ये भी आपका बनारस में स्थित है। भगवान शिव जी का ये मंदिर है और ये लगभग 400 वर्ष पहले इसे महारानी अहिल्याबाई जी द्वारा बनवाया गया था। श्री दूधेश्वर नाथ मंदिर, ठीक है, इस मंदिर का वर्णन पुराणों में हिरण्यगर्भ ज्योतिर्लिंग के तौर पर किया गया है और यहीं से हरनंदी और हिरण्यनदा नदी के प्रवाहित होने का जिक्र है। अब इसे हिंडन नदी के नाम से जाना जाता है। गोरखनाथ मंदिर गोरखपुर में है, बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है। गोरखनाथ मठ नाथ परंपरा के नाथ मठ स्वामी समूह का एक ये मंदिर हो जाता है। नाथ परंपरा की जो स्थापना है वो गुरु मत्स्येंद्र नाथ द्वारा की गई थी। ठीक है, यह मठ गोरखपुर Uttar Pradesh के एक बड़े परिसर में स्थित हो जाता है। खेरेश्वर मंदिर Uttar Pradesh में है आपका, एक टीले पर बना है, छतरपुर गांव में, मध्य प्रदेश मध्य छतरपुर गांव में बना हुआ है, इसीलिए यह मंदिर खेरेश्वर के नाम से प्रसिद्ध हो जाता है। नेपाली मंदिर ये आपके लली घाट पर मिनी नेपाली यहाँ पर पूरे बसते हैं ऐसा कहा जाता है। और ये भगवान पशुपतिनाथ जो मंदिर है उसका ही स्वरूप माना जाता है। नेपालियों की बहुत, नेपाली बहुत पूजा करते हैं, आप सभी को पता है पशुपतिनाथ मंदिर कहाँ पर है, नेपाल में है। ठीक है, तो बहुत ज्यादा मशहूर है ये। तिब्बती मंदिर, तिब्बती मंदिर एक बौद्ध मठ और मंदिर है जो Uttar Pradesh के सारनाथ में स्थित है। ये सारनाथ में लोकप्रिय बौद्ध मंदिरों में से एक हो जाता है। वर्ष 1955 में निर्मित तिब्बती मंदिर सारनाथ में तीर्थ स्थल के आध्यात्मिक पूजनीय स्थलों में से एक हो जाता है। ठीक है, इसके बाद आता है नागेश्वर मंदिर। शिव भगवान को ये समर्पित है और कहा जाता है इसका निर्माण श्री राम के छोटे पुत्र कुश द्वारा करवाया गया था। लव कुश उनके पुत्र थे, आपको पता होना चाहिए। आगे आते हैं, ये अलखनाथ मंदिर है आपका, ये आपके बरेली शहर में स्थित हो जाता है। भगवान शिव को यहाँ पर कहते हैं कि भगवान शिव को ये समर्पित है। यहाँ पर आपका मेला लगता है अलखनाथ मेला, जो कि सितंबर के महीने में होता है और लगभग पंद्रह दिनों तक चलता है। चक्रहरजी विष्णु मंदिर, ये आपका गुप्तार घाट पर स्थित चक्रहरजी विष्णु मंदिर है, फैजाबाद के सरयू नदी के किनारे, और ये दो कारणों से हिंदू समुदाय के लिए विशेष श्रद्धा प्रदान करता है। सबसे पहले चक्र या डिस्क पकड़े हुए भगवान विष्णु की नक्काशीदार मूर्ति यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंस रखती है, और दूसरा है भगवान कृष्ण के हाथों में सुदर्शन चक्र दिखाया जाता है, खासकर युद्ध के मैदान में राक्षसों का वध करते समय। इसीलिए भगवान विष्णु का चक्र धारण करना एक दुर्लभ दृश्य है। मंदिर में एक और दिलचस्प बात यह है कि भगवान राम के पैरों के निशान यहाँ देखने को मिलते हैं। जैन कांच मंदिर, जैन ग्लास मंदिर के नाम से मशहूर ये कांच मंदिर महेश्वरी मोहल्ला में बना हुआ है और कांच से बना यह सुंदर मंदिर शक्तिशाली भगवान महावीर और शेष तेईस जैन तीर्थंकरों का यहाँ पर सम्मान करता है। ठीक है, इनकी यहाँ पर मूर्तियां बनाई गई और सभी को यहाँ पर स्थापित कर रखा गया है। वाटथाई मंदिर आपका कुशीनगर Uttar Pradesh में स्थित है और परिनिर्वाण स्तूप के पास ही आपका स्थित हो जाता है। Uttar Pradesh के सबसे खूबसूरत मठों में से एक है और सबसे अधिक देखे जाने वाला मठ है। उसके बाद आता है गीता मंदिर, जो कि आपका बरेली में स्थित है, मथुरा वृंदावन रोड पर आ जाता है। ये प्रमुख हिंदू तीर्थ स्थल और मथुरा में सबसे अधिक देखे जाने वाले मंदिरों में से एक हो जाता है। इसके बाद Uttar Pradesh की प्रमुख मस्जिद की बात करें तो जामा मस्जिद फतेहपुर सीकरी में है। मुगल सम्राट अकबर ने सोलहवीं शताब्दी में इसको बनवाया था, तब इनकी राजधानी फतेहपुर सीकरी नई नई इन्होंने बनवाई थी, इसलिए ये भारत की सबसे बड़ी मस्जिदों में से एक है और ये यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल में शामिल हो जाता है। जामा मस्जिद ये पंद्रहवीं शताब्दी के जौनपुर सल्तनत में हुसैन शाह शर्की द्वारा बनवाया गया था और ये जौनपुर के प्रमुख पर्यटन स्थलों में से एक आता है। फिर आता है औरंगजेब ने बनवाई थी मस्जिद आलमगीर मस्जिद, जो कि बनारस में स्थित है। इसके बाद रामपुर की जामा मस्जिद, जिसे नवाब कल्बे अली खान ने ग्यारह सौ अस्सी में बनवाया था और बाद में इसको नवाब हामिद अली खान ने विशाल इमारत में तब्दील कर दिया। शेख सलीम चिश्ती की दरगाह, जो कि आपके आगरा जिले में स्थित है और ये नगर से 35 किलोमीटर दूर फतेहपुर सीकरी शहर में स्थित हो जाती है। शेख सलीम चिश्ती एक सूफी संत थे जिन्होंने अकबर और उनके बेटे को आशीर्वाद दिया था कि भविष्य में सलीम जहांगीर के नाम से पहचाना जाएगा। अकबर ने इस समाधि का निर्माण संत के सम्मान 1580 से 1581 के बीच करवाया था। तो ये थी आपकी प्रमुख मस्जिदें और मंदिर जिनकर हमने चर्चा करी। मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें and thank you so much.